लोक्तंत्र में जनता ही माईबाप है और जनादेश शिरोधार्य है। मैं नतीजों से आहत जरूर हूँ लेकिन अचम्बित नहीं हूँ। कॉंग्रिस पार्टी रिवाज बदल सकती थी लेकिन अशोक गहलोज जी कभी कोई बदलाव चाहते ही नहीं थी। यहार कॉंग्रिस की नहीं है यहार हमारे अशोक गहलोज जी की है। ना ही उनका जादू चला और ना ही उनका अनुपव। हर बार की तरह, इस बार भी Congress Party ने अपनी योजनाव के जरीये चनाव जीतने की कोशिश की, लेकिन इस बार भी Congress को अपनी योजनाव के सहारे जीत नहीं मिल सकी ये बयान किसी और का नहीं, अशुक घहलोत के OSD लोकेश शर्मा का है लोकेश शर्मा ने 2023 के विधान सवाचनाओं में कॉंग्रेस की हार का ठीका अशोग गैलोत के सर पोड़ा है उन्होंने कहा गैलोत ने लगातार तीसरी बार सीम रहते हुए पार्टी को फिर से हाशिये पर लाकर खड़ा कर दिया है गैलोत ने पार्टी से सिर्फ लिया ही लिया है पार्टी को कभी भी कुछ भी दिया नहीं है आगे लोकेश शर्मा ने कहा ये जो नतीजे आये हैं इनके बारे में मैं पहले से ही जानता था और मुख्यमंत्री को भी मैंने पहले से ही नतीजों के बारे में बता दिया था लेकिन कहते हैं ना सच कड़वा होता है और हर कोई सच को स्विकार नहीं करता है अशोग गैलोत ने कभी सच को स्विकार नहीं किया मैंने उन्हें कई बार आगा किया लेकिन उन्हें कोई भी ऐसा व्यक्ति अपने साथ नहीं चाहिए था जो उनके सच के बारे में उन्हें बता सकी। मैंने पार्टी के लिए बहुत मेहनत की है। मैं 6 महीनों से लगातार राजिस्थान के कज़गों, गाउं और धानियों में घूम रहा था। मैंने 127 विदान सबाओ का जायजा लिया, वहां के लोगों से बातचीत की, जमीनी हकीकत के बारे में जाना, आम जनिता की समस्याय सुनी और अशोक गैलोत को समय पर पूरी रिपोर्ट के बारे में बताया, जिससे समय रहते हुए पार्टी के पक्ष में सही फैसला लिया जा स के जिससे पार्टी की वाक्सी सुनिश्चित को, लेकिन अशोक गैलोत ने मेरी एक भी बात पर ध्यान नहीं दिया, बता दे कि 25 सितंबर को जो घटना हुई थी, उसे लेकर लोकेश शर्मा ने गैलोत के में की विधायक की बगावत पर निशाना साधा, और एक्सपर लिख 25 सितंबर की घटना पूरी तरह से प्रायोजित थी, जब गैलोत ने आलकमान के खिलाव बद्रो कर अवमानना की थी, उस जिन से ये सारा खेल शुरू हो गया था, जिसका परिणाम कल अशोक गैलोत को मिल गया है, अगर अशोक गैलोत चाहते, तो सही समय पर पार्टी के ल राजस्थान में हार का सामना करना पड़ा है, बाकिदेश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें दरनगरी न्यूस, मैं सुद्देका मनुहर आपके साथ शुक्रिया